हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? INDRA ENGLISH CLASSES में आप सबों का फिर से एक बार स्वागत है। हम लोग Auxiliary Verb पढ़ रहे हैं। Auxiliary Verb के काइंड्स के बारे में भी देखे, उसके दो काइंड्स हैं, एक प्राइमरी ऑक्सिलियरी और एक मॉडल ऑक्सिलियरी। हम लोग प्राइमरी ऑक्सिलियरी पढ़ रहे हैं। प्राइमरी ऑक्सिलियरी में तीन वर्ब्स होते हैं, तीनों का नाम आपने देखा, टू बी, टू डू और टू हैव। तो अब हम लोग टू बी के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो इससे पहले वाले वीडियो में भी आप टू बी के बारे में कुछ इंट्रोडक्शन देखे, टू बी क्या है, वह कहाँ से आया है, ये सभी। अब उसके सभी फॉर्म्स जो है उसका यूज हम लोग देखेंगे। देखिए लिखा है uses of to be, to be का यूज। पहला यूज देखिए, to show existence of somebody और समथिंग। चाहे कोई व्यक्ति हो या किसी कोई वस्तु हो, उसके एग्जिस्टेंस को दिखाने के लिए। एग्जिस्टेंस का मतलब क्या होता है? एग्जिस्टेंस का मतलब अस्तित्व होता है, पहचान होती है। एग्जिस्टेंस का मतलब अस्तित्व या पहचान, है ना। आप किसी को जानते हैं, किसी आदमी को कहते हैं कि ये दुकानदार है, अर्थात उस आदमी की पहचान किस रूप में है? एक दुकानदार के रूप में। वही पहचान उसका अस्तित्व होता है। आप कहते हैं सीता एक गायिका है, अर्थात सीता की पहचान एक गायिका के रूप में है, वही गायिका उसका अस्तित्व है। इसी अस्तित्व को, इसी पहचान को दिखाने के लिए टू बी का प्रयोग किया जाता है। हिंदी भी है किसी के अस्तित्व को दिखाने के लिए। अस्तित्व जो किसी व्यक्ति या वस्तु का होता है टाइम के अनुसार होता है। और आप टेंस में भी पढ़ चुके हैं कि टेंस टाइम के थ्री फॉर्म्स होते हैं। एक प्रेजेंट टाइम हुआ, एक बीता हुआ समय हुआ और एक आने वाला समय हुआ। तो किसी आदमी की पहचान अभी है, किसी की पहचान बीते हुए समय में थी, किसी की पहचान आने वाले समय में होगी, है ना। तो अब यहाँ पर देखिए लिखा है, तो पर, पहले प्रेजेंट की बात करते हैं। प्रेजेंट एग्जिस्टेंस, प्रेजेंट एग्जिस्टेंस का मतलब होता है वर्तमान का अस्तित्व, वर्तमान की पहचान। ये वर्तमान का जो अस्तित्व है, है ना, उसको दिखाने के लिए स्ट्रक्चर देखिए, सब्जेक्ट होता है, तब इज आर एम होता है, तब नाउन। यही इज आर एम जो है दोस्तों, ये क्या है? टू बी का रूप है। यही इज आर एम किसका रूप है? टू बी का रूप है। ये वर्तमान में कोई व्यक्ति कुछ है यदि वो उसको दिखाता है। जैसे आप कहते हैं आपकी पहचान यदि शिक्षक के रूप में है तो आप कहते हैं क्या, आई एम अ टीचर, तो यहाँ एम लगाए ना आप, तो एम टू बी है। सीता की पहचान गायिका के रूप में है तो आप कहते हैं Sita is a singer, is लगाए इज टू बी है। उन लोगों की पहचान खिलाड़ी का है तो दे आर प्लेयर्स कहते हैं, तो यहाँ आर का प्रयोग हुआ ना, तो आर टू बी है।
है ना। श्याम की पहचान एक दुकानदार के रूप में है, Shyam is a singer. Mohan की पहचान एक डॉक्टर का है, तो आप कहते हैं मोहन इज अ डॉक्टर। इस तरह किसी भी व्यक्ति की पहचान जो होती है, है ना, वर्तमान में, उसको अंग्रेजी में लिखने या बोलने के लिए To Be का हेल्प लिया जाता है। उसी से हम लोग <clears throat> To Be का हेल्प लिया जाता है और उससे हम लोग उसके अस्तित्व को दिखाते हैं। तो प्रेजेंट के एग्जिस्टेंस को दिखाने के लिए तो To Be का तीन फॉर्म यूज होता है, इज, आर और एम। जैसा आप अभी स्ट्रक्चर में देखा, मैंने कई एग्जाम्पल्स बोला भी और यहाँ लिखा भी है। यदि आपकी पहचान एक टीचर का है तो कहते हैं I am a teacher, यही एम टू बी है, है ना। किसी की पहचान है ना एक सिंगर की है तो आप कहते हैं यू आर अ सिंगर, ये are To Be है। किसी की पहचान, किसी लड़की की पहचान एक गायिका का है तो कहते हैं शी इज अ सिंगर। देखिए इज का प्रयोग हुआ, यही इज क्या है, To Be है। <clears throat> कोई भी व्यक्ति को या किसी भी वस्तु को जिस भी रूप में देखते हैं वहाँ उसके रूप को दिखाने के लिए, उसके अस्तित्व को दिखाने के लिए To Be का प्रयोग आप करते हैं। जैसे कुर्सी की पहचान है, दिस इज अ चेयर, यहाँ इज लगाए ना। राम की पहचान किसी के रूप में है, डॉक्टर के रूप में है तो राम इज ए डॉक्टर। गायक के रूप में है तो राम इज ए सिंगर, है ना। दुकानदार के रूप में है तो राम इज ए शॉपकीपर, है ना। जिस के रूप में हो तो वहाँ पर आप To Be का प्रयोग करते हैं। तो साथियों ये प्रेजेंट एग्जिस्टेंस को दिखाने के लिए To Be के रूप का प्रयोग इज आर एम के रूप में किया गया। अब चलिए हम लोग अगला यूज देखते हैं, है ना। देखिए लिखा है पास्ट एग्जिस्टेंस, भूतकाल का अस्तित्व, अर्थात आदमी अभी कुछ नहीं है या वस्तु अभी कुछ नहीं है, पहले था। पहले आप किसी को, किसी को उस रूप में जानते थे, पहचानते थे। उसका स्ट्रक्चर देखिए, सब्जेक्ट होता है, वाज वेयर होता है, तब नाउन। यही वाज वेयर To Be होता है दोस्तों, ये To Be का रूप है। ये वाज वेयर किसका रूप है? To Be का रूप है। ये बताता है कि व्यक्ति या वस्तु अभी कुछ नहीं है, पहले कुछ था। यदि राम की पहचान एक गायक के रूप में था तो आप क्या कहेंगे? राम वाज अ सिंगर कहेंगे, तो अभी नहीं है। सीता की पहचान एक नर्स के रूप में थी, सीता वाज ए नर्स कहेंगे। उन लोगों की पहचान खिलाड़ी के रूप में था तो आप दे वेयर प्लेयर्स कहेंगे। मोहन की पहचान एक किसान के रूप में था, मोहन वाज अ सिंगर कहेंगे, है ना। राम की पहचान एक दुकानदार के रूप में था, राम वाज अ शॉपकीपर कहेंगे। मदन की पहचान एक डॉक्टर के रूप में था तो मदन, मदन वाज ए डॉक्टर कहेंगे। इस तरह कोई भी आदमी बीते समय में या कोई भी वस्तु बीते समय में कुछ था, किसी रूप में जाना जाता था, वहाँ पर उसकी पह-, पुरानी पहचान को, बीते समय की पहचान को दिखाने के लिए वाज वेयर का प्रयोग करते हैं To Be का जो रूप होता है। अब देखिए, है ना, अब यहाँ देखिए लिखा है ही वाज अ लीडर। देखिए यहाँ वाज लगा है ना, तो ये ही की पहचान बीते समय में लीडर के रूप में था, जो अभी नहीं है, अभी वो लीडर नहीं है। ही वाज अ लीडर, या तो वह लीडरशिप का काम छोड़ दिया या फिर मर गया, अब रहा नहीं, ऐसी बात को यह दिखाता है। यदि उन लोगों की पहचान खिलाड़ी के रूप में था तो आप कहते दे वेयर प्लेयर्स। देखिए दे वेयर लगा ना, वेयर टू बी है, तो इसका मतलब अभी खिलाड़ी नहीं है, पहले थे अब नहीं रहे। इस तरह यह टू बी के अस्तित्व को दिख, टू बी जो है भूतकाल के अस्तित्व को दिखाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ रहे होंगे। दोस्तों पूरा वीडियो देखिए, ये आपके लिए बहुत अहम है, आपकी सिलेबस का इम्पोर्टेंट पार्ट है। यदि आप पूरा वीडियो नहीं देखते हैं तो आप जो भी इसको देखेंगे समझेंगे, है ना, इनकम्प्लीट नॉलेज होगा। चलिए हम लोग देखते हैं फ्यूचर एग्जिस्टेंस, है ना। फ्यूचर एग्जिस्टेंस का मतलब होता है दोस्तों, ना अभी उसकी कोई पहचान है, ना पहले कोई पहचान थी, आने वाले समय में उसकी कोई पहचान होगी, ना भी कोई पहचान है, ना पहले कोई पहचान थी, आने वाले समय में उसकी पहचान होगी। देखिए लिखा है फ्यूचर एग्जिस्टेंस, है ना, यहाँ देखिए लिखा है फ्यूचर एग्जिस्टेंस है, इसका स्ट्रक्चर सब्जेक्ट है, शैल विल, देखिए यहाँ बी खुद लगा तब नाउन, इसमें बी लग जाता है। जैसे राम अभी टीचर नहीं है, पहले भी नहीं था, आने वाले समय में लोग राम को टीचर के रूप में देखेंगे, है ना, तो आप कहते हैं Ram will be a teacher. यहाँ देखिए बी का प्रयोग हुआ, यही इसकी यही यही स्थिति में इस टू बी का प्रयोग होता है। जैसे देखिए आप अभी टीचर नहीं हैं, पहले भी नहीं थे, आने वाले समय में आपकी पहचान टीचर के रूप में होगी, तो आप कहेंगे I shall be a teacher. देखिए यहाँ बी का प्रयोग होगा, है ना, देखिए यहाँ बी है ना, बी का प्रयोग हुआ, है ना। यदि वो अभी डॉक्टर नहीं है, पहले भी नहीं था, आने वाले समय में डॉक्टर के रूप में उसको लोग जानेंगे, तो क्या कहेंगे, he will be a doctor. देखिए यहाँ बी का प्रयोग हुआ, ये टू बी है। सीता की पहचान नर्स के रूप में होगी, तो आप क्या कहेंगे, Sita will be a nurse. Shyam की पहचान एक गायक के रूप में होगा, तो आप क्या कहेंगे, Shyam will be a singer. Madan की पहचान एक, है ना, एक दुकानदार के रूप में होगा, तो आप क्या कहेंगे, Madan will be a shopkeeper. इस तरह ये भूतकाल के, सॉरी, भविष्य के पहचान को दिखाता है। तो दोस्तों ये एग्जिस्टेंस दिखाने के लिए, चाहे वो प्रेजेंट एग्जिस्टेंस हो, है ना, तब भी टू बी का प्रयोग होगा, पास्ट एग्जिस्टेंस हो तब भी टू बी का प्रयोग होगा, फ्यूचर एग्जिस्टेंस हो तब भी टू बी का प्रयोग होगा। प्रेजेंट एग्जिस्टेंस में is R M का प्रयोग होगा, पास्ट एग्जिस्टेंस में वाज वेयर का प्रयोग होगा, फ्यूचर एग्जिस्टेंस में शैल विल के साथ बी का प्रयोग होगा, है ना, और इस ये हम लोगों को अस्तित्व को दिखाने में मदद करेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज है दोस्तों, आप स्पोकन इंग्लिश में यूज करते हैं, है ना। राम की पहचान को दिखाने के लिए डॉक्टर के रूप में कहते हैं Ram is a doctor. Sita की पहचान एक, है ना, रसोईया के रूप में दिखाने के लिए कहते हैं सीता इज ए कुक। बीते समय की पहचान है सीता वाज ए कुक। आने वाले समय की पहचान होगी Sita will be a cook. इस तरह आप बोलचाल में हम लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं, है ना। राधा की अभी पहचान एक गायिका का है तो राधा इज ए सिंगर कहते हैं। आने वाले सब ये बीते समय में थी तो राधा वाज ए सिंगर कहते हैं। आने वाले समय में होगी Radha will be a singer कहते हैं। ऐसे आप इसका प्रयोग करते हैं। अब चलिए हम लोग दूसरा यूज देखते हैं, है ना, To Be का दूसरा यूज देखिए बी नंबर में टू फॉर्म इंपरफेक्ट टेंसेस, क्या दिखाने के लिए? इंपरफेक्ट टेंसेस दिखाने के लिए साथियों। देखिए ना लिखा इंपरफेक्ट टेंसेस के निर्माण में इंपरफेक्ट टेंसेस तीन होते हैं, एक प्रेजेंट इंपरफेक्ट और एक पास्ट इंपरफेक्ट और एक फ्यूचर इंपरफेक्ट होता है। सभी इंपरफेक्ट टेंस बनाने में To Be का प्रयोग किया जाता है। जैसे I am helping the poor, देखिए ये प्रेजेंट इंपरफेक्ट का सेंटेंस है जिसमें एम का प्रयोग हुआ। They were walking in the field, ये देखिए पास्ट इंपरफेक्ट है, इसमें वेयर का प्रयोग हुआ जो To Be है, है ना। He will be singing a song, ये फ्यूचर इंपरफेक्ट टेंस है, देखिए यहाँ बी का प्रयोग हुआ। तो जो भी इंपरफेक्ट टेंस होगा, चाहे वो प्रेजेंट इंपरफेक्ट हो, पास्ट इंपरफेक्ट हो या फ्यूचर इंपरफेक्ट हो, सभी इंपरफेक्ट में To Be का प्रयोग किया जाएगा, है ना। जैसे देखिए लिखा है और भी प्रेजेंट इंपरफेक्ट का sentence, they were playing cricket, देख सॉरी प्रेजेंट इंपरफेक्ट का they are playing cricket, are इसमें To Be है। Sita is singing a song, is इसमें To Be है। I am writing a letter, am इसमें To Be है। तो प्रेजेंट इंपरफेक्ट हो या पास्ट इंपरफेक्ट हो या फ्यूचर इंपरफेक्ट हो, कोई भी इंपरफेक्ट टेंस को आप, है ना, बनाना चाहेंगे तो उसमें To Be के बिना वो नहीं बनेगा, है ना। अब देखिए अगला यूज देखिए, है ना, देखिए लिखा है सी नंबर में, है ना, to form perfect continuous tenses, क्या बनाने में? परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस बनाने में। तो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस कितने होते हैं? तीन होते हैं, आपको पता ही होगा, है ना। एक होता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, एक होता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस और एक होता है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो सभी परफेक्ट कंटिन्यूअस में To Be का प्रयोग होता है, है ना। देखिए हिंदी भी लिखा है परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस के निर्माण में तो To Be का इसमें बीन लगता है, चाहे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा तब भी बीन लगेगा, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा तब भी बीन लगेगा, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा तब भी बीन लगेगा। दोस्तों इसको याद रखना है। एग्जाम्पल देखिए, Shyam has been writing a letter, देखिए यह प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है, इसमें देखिए बीन का प्रयोग हुआ।
You had been doing this work, ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस हुआ, देखिए इसमें बीन का प्रयोग हुआ जो To Be है। We shall have been reading our books, ये देखिए फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस हुआ जिसमें बीन का प्रयोग हुआ, To Be है। तो कोई भी परफेक्ट कंटिन्यूअस हो, चाहे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस हो, उसमें To Be का प्रयोग होगा ही, उसमें बीन लगेगा, है ना। चलिए हम लोग इसका अगला रूप यूज देखते हैं, है ना। अगला यूज देखिए क्या लिखा है, है ना, लिखा है to form passive voice. To form बनाने के लिए पैसिव वॉइस, यानी पैसिव वॉइस बनाने में किसी भी सेंटेंस का आप पैसिव वॉइस बनाएंगे तो उसमें To Be का प्रयोग करना पड़ेगा, बिना To Be का पैसिव वॉइस नहीं बनता है, है ना। To Be का टेंस के अनुसार कोई ना कोई फॉर्म लगता है, कभी is R M लग सकता है, वाज वेयर लग सकता है, बी लग सकता है, बीन लग सकता है, बीइंग लग सकता है। ये To Be का कोई ना कोई रूप जरूर लगेगा। चलिए एग्जाम्पल में देखते हैं, है ना। एक्टिव वॉइस देखिए, आई हेल्प द पुअर, या प्रेजेंट इंडेफिनिट का है दोस्तों सेंटेंस, क्योंकि हेल्प बी वन है, है ना। पैसिव आप बनाइए, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाइए, द पुअर हो गया, तब आर लिखिए, हेल्प्ड बाय मी, यहाँ देखिए आर का प्रयोग हुआ ना, ये देखिए are To Be है, आर का प्रयोग हुआ यहाँ, तो आर क्या है, To Be है। फिर देखिए दे वेयर प्लेइंग चेस, ये पास्ट इम्परफेक्ट टेंस का है Verb, है ना, ये सेंटेंस पास्ट इम्परफेक्ट टेंस में है, इसका पैसिव बनाइए, है ना। चेस ऑब्जेक्ट है तो यहाँ चेस लिखे, was being played by them लिखे, तो यहाँ देखिए इसमें बीइंग का प्रयोग हुआ, तो बीइंग क्या है, To Be का रूप है। इस तरह किसी भी सेंटेंस का आप पैसिव बनाएंगे तो वह बिना To Be का यूज नहीं होता है। इसको हर हाल में आपको याद रखना होगा। यदि आप रखते हैं तो आपके लिए फ़ायदा है, नहीं याद रखते हैं तो कंफ्यूजन होती रहेगी। चलिए हम लोग To Be का एक और अंतिम यूज है उसको देखते हैं। To Be का एक और यूज है उसको देखते हैं, है ना। चलिए देखते हैं क्या है यहाँ। देखिए लिखा है, है ना, to be plus to infinitive, to be plus to infinitive. To infinitive आप समझते हैं दोस्तों, टू प्लस we one को कहते हैं। जैसे to go, to play, to sing, to dance, to read, to write, ये टू इन्फिनिटिव होता है, है ना। इन्फिनिटिव दो होते हैं, एक तो टू इन्फिनिटिव और एक तो bare infinitive. To infinitive to plus V one होता है और बेयर इन्फिनिटिव सिर्फ वी वन होता है, जो आने वाले वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे। तो सबसे इसमें ये यूज देखिए, to be plus to infinitive show that, यानी To Be के साथ टू इन्फिनिटिव, यहाँ भी To Be का प्रयोग हो रहा है, उसके साथ यदि टू इन्फिनिटिव का प्रयोग होता है या शो करता है दैट की an action is going to happen, कोई कार्य होने जा रही है इन नियर फ्यूचर, निकट भविष्य में, कोई कार्य निकट भविष्य में होने जा रही है। हिंदी भी देख सकते हैं। To be plus to infinitive का प्रयोग यह दिखाने के लिए किया जाता है कि कोई कार्य निकट भविष्य में होने वाली है, हो नहीं रही है, होने वाली है, होना शुरू नहीं हुआ है, शुरू होने वाली है। वह to be plus to infinitive का प्रयोग किया जाता है। टू To Be का मतलब तो आप जानते ही हैं, is are am was were being been और बी होता है, उसके साथ टू इन्फिनेटिव लगता है। टू इन्फिनेटिव मतलब to go, to come, to play, to sing, to dance, ये सभी। तो चलिए हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से इसको समझते हैं, है ना। यहाँ देखिए लिखा ही सब्जेक्ट है, इज यहाँ देखिए To Be है, और तब देखिए टू राइट है। ही समझे ना, यहाँ पर जो ही लिखा है देखिए यहाँ ये To Be है, और टू राइट क्या है, टू इन्फिनेटिव है। आपको बताया ना, to plus V one to infinitive होता है, to plus to to write क्या है, टू इन्फिनेटिव है। यह क्या दिखाता है बताइए? ये दिखाता अभी लिखना शुरू नहीं हुआ है, होने वाली है, है ना, शुरू नहीं हुआ है, होने वाली है, है ना। इज टू राइट लिखना शुरू होने वाली है। He is to write a letter, वह पत्र लिखने वाला है या वह पत्र लिखने को है। लिखना शुरू नहीं किया, तैयार है, पेपर है, पेन है, सब कुछ है, लेकिन कुछ क्षण में ही, निकट भविष्य में ही लिखने वाले हैं, लिखना शुरू होने वाली है। <coughs> उसी तरह आर टू राइट हो सकता है, एम टू राइट हो सकता है। जैसे I am to go कहते हैं तो एम यहाँ To Be है, गो है यहाँ टू गो टू इन्फिनेटिव है, तो आप जा नहीं रहे हैं, जाने वाले हैं। I am to go, I am to write, I am to play, खेल नहीं रहा हूँ, खेलने वाला हूँ। I am to sing, गा नहीं रहा हूँ, गाने वाला हूँ। I am to read, पढ़ नहीं रहा हूँ, पढ़ने वाला हूँ। I am to sleep, सो नहीं रहा हूँ, सोने वाला हूँ। अर्थात ये to be plus to infinitive दिखाता है कि कार्य वर्तमान में होने वाली है। यदि वर्तमान की बोध हो, बात हो तो दोस्तों इज आर एम का प्रयोग करें, और पास्ट का बोध होगा, पास्ट में होने वाली थी तो वाज वेयर। जैसे देखिए they were to play cricket, they है, वेयर है, देखिए पास्ट है इसलिए वेयर, टू इन्फिनेटिव हो गया, to play cricket. They were to play cricket, वे लोग क्रिकेट खेलने वाले थे या क्रिकेट खेलने को थे, है ना। तो वेयर लगने का मतलब बीते समय में ऐसा होने वाला था, हुआ नहीं था, होने वाला था, शुरू नहीं था। <coughs> इसको दिखाता है। यदि मोहन गाना गाने वाला था बीते समय में तो आप क्या कहेंगे, Mohan was to sing a song. Sita खाना बनाने वाली थी तो क्या कहेंगे, Sita was to cook food. वे लोग बाजार जाने वाले थे तो क्या कहेंगे, they were to go to market. ये To Be के साथ टू इन्फिनेटिव लगेगा, है ना। अब देखिए यहाँ फ्यूचर में वह गाना गाने वाली गाने वाली रहेगी या गाने को रहेगी, है ना, गाएगी नहीं, शुरू नहीं होगा, तैयार लेकिन रहेगी, है ना। तो देखिए she will be to sing a song, यहाँ बी है ना, तब टू सिंग लगाइए, टू इन्फिनिटिव है, ये फ्यूचर है इसलिए शैल बी will be लगता है, है ना। भविष्य में आप पढ़ने वाले रहेंगे तो आप कहेंगे I shall be to read. आप गाने वाले रहेंगे I shall be to sing. आप टहलने वाले रहेंगे I shall be to walk. आप बच्चों को पढ़ाने वाले रहेंगे, आप कहेंगे अंग्रेजी में I shall be to teach children. तो दोस्तों ये To Be का यूज था, आपने देखा समझा, उम्मीद है आपको यह video अच्छी लगी होगी। पूरा video आप जरूर देखिए, ये आपके लिए है, आपके फ्यूचर के लिए, सभी बच्चों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। video अच्छी लगी तो लाइक और शेयर सब करना जर एकदम जो है नहीं भूलिए, है ना। आपने video देखा है ना, thank you very much for it.